ये देखिए गाइस, आज हम कच्चे कैरी की का अचार बनाने जा रहे हैं, जो कि बहुत टेस्टी है, सालों साल चलने वाला है, बिल्कुल मार्केट जैसा अचार है। हमारी मम्मी कैसे अचार बनाती हैं, बस उसी तरह से, यानी मम्मी के, मम्मी ही हमारा बनाएंगे अचार, जो कि एक साल, दो साल नहीं, तीन तीन, चार चार साल ये ख़राब नहीं होने वाला, बराबर रखा रहेगा। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra ki rasoi में। तो ये देख सकते हैं, हमने कच्चा आम मंगवाया था, लेकर आए थे मार्केट से। तो ये देखिए पाँच किलो है कच्चा आम, इसको मार्केट में ही कटवा लिया था। तो इसको वॉश करके हम इसे धूप में डाल देंगे लगभग चार से पाँच घंटे के लिए अच्छे से, क्योंकि इस समय धूप बहुत तेज हो रही है। चार से पाँच घंटे में ही काफ़ी अच्छा सूख जाएगा। बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर आप ड्राई कर देंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा सूख जाएगा, जो कि खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए पाँच से छः घंटे बहुत बहुत ज़्यादा है। अगर आप ज़्यादा सुखाना, थोड़ा सा ज़्यादा सुखाना चाहते हैं तो आप सुबह से शाम तक डाल दीजिएगा। देखिए हम फैला रहे हैं ऐसे करके, एक एक फैलाना है, जिससे कि क्या होता है ना कि पानी बिल्कुल सूख जाना चाहिए। बिल्कुल जो आम, कच्चा आम है वो बिल्कुल नहीं सूखना चाहिए, बस उसमें का पानी जितना होता है वो सारा का सारा निकल जाए, सारा सूख जाए, बस इतनी इसी हिसाब से आपको करना है। इस तरह से देखिए एक एक फैला देना है, अच्छे से सूख जाएगा। तो ये बहुत टेस्टी अचार बनेगा, जो कि सालों साल ख़राब नहीं होगा। मम्मी हमारा हमेशा ऐसे ही अचार रखती हैं और काफ़ी लंबे समय तक ख़राब नहीं होता है, फंगस नहीं लगता है और ना ही वो फफूंद टाइप की होती है जो वो लगती है बहुत। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि कोई प्रिजर्वेटिव, कोई दवा नहीं डालती हैं, बहुत अच्छे से ये अचार बनकर तैयार होता है। तो देखिए इन्हें सूखने देंगे। और ये कुछ मसाले हैं, सौंफ ले ली है सौ ग्राम, सौ ग्राम ज़ीरा और ये पचास ग्राम अजवाइन, मेथी पचास ग्राम और कलौंजी। देखिए कलौंजी बहुत ज़रूरी होती है अचार में डालने के लिए, क्योंकि कलौंजी हमारी प्रिजर्वेटिव का काम करती है। कलौंजी जो होती है वो प्रिजर्वेटिव का काम करती है, आपका, आपकी जो कलौंजी है वो सॉरी अचार को ख़राब नहीं करेगी, इतना ज़्यादा अच्छी होती है। तो चलिए इन मसालों को तो देख लिया, चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। कुछ मसाले और लेंगे जो कि पिसे हुए हैं, तो उनको हम बाद में दिखाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने एक पैन चढ़ा लिया है, इस पर हम पहले डालेंगे मेथी, क्योंकि मेथी भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता है और बाद बाकी मसाले जल्दी भुन जाते हैं, तो इसलिए मेथी को पहले हम भून लेंगे थोड़ा सा। देखिए एक चीज़ और, मसालों को धीमी धीमी फ्लेम पर ही भूनना है, जिससे कि इसमें बहुत अच्छी सी अरोमा आने लगे, बहुत अच्छे से खुशबू आने लगे। बहुत जल्दी भुन जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिए मेथी अच्छे से गुलाबी हो गई है, बस इसी तरह से हमें भूनना है। अब क्या है, इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे। तो मे-, मेथी को हमने नब्बे परसेंट कुक किया था, अब टेन परसेंट हम सारे मसालों के साथ में कुक करेंगे, जिससे कि मेथी अच्छे से अच्छे से कुक हो जाएगी। तो इस तरह से चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे, बिल्कुल ड्राई रोस्ट करना है, बिल्कुल कुछ भी नहीं डालना है, इसी तरह से आपको रोस्ट करना है। ये देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह से रोस्ट कर लेंगे हम अच्छे से तो चलाते हुए, क्योंकि मसालों का भुना होना बहुत ज़रूरी है। ये मसाले सारे अगर आपके भुने होंगे ना तो अचार बहुत टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनेगा, ख़राब भी नहीं हुआ। लेकिन हाँ, ये चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि जब आप मार्केट से खड़े मसाले लाएँ तो उनको बीन ज़रूर लें, क्योंकि उसमें अगर एक भी गेहूं का दाना या फिर चावल का दाना होगा तो फिर आपका अचार ख़राब हो सकता है। इसलिए बी, बीनना बहुत ज़रूरी है, साफ, ताकि साफ़ सुथरा रहे। तो ये देख सकते हैं, इसको इसी तरह से चलाते हुए हम बढ़िया सा रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद ग्राइंडर में डालकर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे बारीक। इसको हम बारीक ग्राइंड करना है, ये देख सकते हैं इस तरह से। तो ये देखिए हमारा भुन चुका है, तो इसको हम एक थाली में निकाल लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे, जिससे कि ये ठंडा हो जाए और ग्राइंड होने में आसानी रहे। गरम गरम नहीं ग्राइंड करना है। अब इसमें हम डाल देंगे राई। ये पीली सरसों है, अगर आपके पास पीली सरसों नहीं है, काली सरसों है, तो आप काली सरसों भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसे अच्छे से देखिए, राई इसलिए हमने ये ली है, बाद में डाली है। वो राई हमारी जो होती है वो बहुत जल्दी भुन जाती है और मसालों की अपेक्षा, इसलिए हमने राई को अलग लिया हुआ है। तो इसको हम चलाते हुए बस हल्का सा भूनेंगे। आप देखेंगे बहुत जल्दी इसका कलर चेंज होने लगता है। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए इसे हम भून लेंगे, काफ़ी अच्छे से टेस्ट बन जाएगा। तो राई जो होती है वो बहुत ज़रूरी होती है अचार के लिए। देखिए कलौंजी है, राई है, सौंफ है, ये मसाले जो हैं वो साबुत ही लीजिएगा, आप मार्केट के पीछे मसाले इस्तेमाल मत करिएगा, वरना ये टेस्ट नहीं आएगा जो टेस्ट आप चाहते हैं अचार का, मार्केट जैसे अचार का, ठीक है। क्योंकि खड़े मसालों का अपना टेस्ट होता है। मार्केट में क्या होता है, मिलावटी मसाला बना देते हैं, ख़राब चीज़ें भी पीस देते हैं, तो आप लोगों को अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए साबुत खड़े मसाले अपने आप यूज़ करिएगा। तो चलिए ये भी भुन चुका है। देखिए राई का कलर कितने अच्छे से हो गया है, चेंज हल्का सा, बहुत जल्दी चेंज हुआ। इसको अलग निकाल कर रख लेंगे और ये सारी चीज़ों को हम एक में ही डालकर ग्राइंड कर लेंगे सारे मसालों को। तो इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे। आप देखिए कुछ पिसे मसाले हमारे पास रखे थे, मतलब ये घर का ही धनिया है, धनिया, मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर। तो ये सारी चीज़ें हमारे मतलब घर की ही पिसी हुई हैं, तो हमें मालूम है ये ओरिजिनल है, इस वजह से। तो जितना हमने धनिया लेना है, धनिया हमारा 100 ग्राम है, मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, और 100 ग्राम हल्दी। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान से नोट कर लीजिए, ये 5 किलो के अचार के हिसाब से हैं, इसीलिए। तो ये सारी चीज़ें हैं कि घर की पिसी हुई होती हैं तो अचार टेस्टी लगता है। तो चलिए ये देखिए, देखिए अगर आप थोड़ा मसाला बनाना चाहते हैं तो आप गरम कढ़ाई में ही डाल देंगे ना, तो वो भी भुन जाएगा, आपको जलानी, गैस जलानी नहीं पड़ेगी। मगर हमारा मसाला ज़्यादा था, इसकी वजह से हमें 1 से 2 मिनट लगा। धीमी फ्लेम पर, बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हमें भूनना है, क्योंकि अगर आप तेज़ फ्लेम पर भूनेंगे तो ये पिसे हुए मसाले हैं जल्दी जल जाएंगे और आपके मसालों में इतनी ज़्यादा तीखी झाग लगने लगेगी कि आपको खड़ा होना भी मुश्किल पड़ जाएगा, क्योंकि इसमें लाल मिर्च है।
तो इस तरह से हम देखिए जो मिर्च वगैरह में गांठ पड़ जाती है एक आधी रखे रखे होने की वजह से, तो उसको भी इस तरह से तोड़ दें, ठीक है। और बढ़िया से भून लें जिससे कि कच्चापन बिल्कुल ना रह जाए। इस तरह से ये अचार आपका बहुत लंबे समय तक चलेगा और आपको बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। तो ज़्यादा आप कुछ नहीं करना है, बस चलिए देख लेते हैं कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए लहसुन है, इतना सारा लहसुन है, हमने एक बाउल लहसुन ले लिया है जिसको हम चॉपर से चॉप कर लेंगे। अगर आपको लहसुन छीलना नहीं मालूम है तो हमारा दूसरा चैनल है Chhaya Mishra blog 2M पर, तो उसमें हमने काफ़ी ट्रिक बताई है लहसुन वगैरह छीलने से, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं उससे। तो ये हमने अचार ले ली है अपनी। जो आम के ऊपर की ये छिलका होता है इसको हटा देना है क्योंकि ये खाने में टेस्टी नहीं लगता है, अजीब सा टेस्ट आ जाता है, इसलिए इनको हटा कर रख लेंगे। तो देखिए सारी आम निकल चुके हैं, अब इसमें लहसुन डाल रही हैं मम्मा, ठीक है। ये सारे जो लहसुन है वो इसमें डाल देंगे। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, मगर लहसुन जो होता है डाइजेशन सिस्टम के लिए अच्छा होता है। जो ये मसाला हमने पीसा था, जो साफ खड़े मसाले हमने पीसे मतलब भून कर पीसे थे, वो डाल रही हैं। अब ये हल्दी, मिर्चा और धनिया पाउडर इसको भी इसमें मिक्स कर देंगी, ये देख सकते हैं। और अब कुछ नहीं करना है, नमक ले लेना है टेस्ट के अनुसार, जैसा भी आप नमक खाते हो, मगर ये ध्यान रहे नमक भी हमारे प्रिजर्वेटिव का काम करता है, तो थोड़ा सा नमक ज़्यादा रहता है अचार में, क्योंकि अचार ज़्यादातर हम दाल, पराठे, पूड़ी इनके साथ खाते हैं, तो आप उसमें थोड़ा सा नमक ज़्यादा कर लें, जिससे क्या है अचार हमारा ख़राब भी नहीं जल्दी होगा और ये काफ़ी टेस्टी रहेगा। तो इस तरह से अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। तो आप देख सकते हैं ये एक लीटर की बॉटल है, इस पूरा भर कर डाल दिया है ऑयल। ध्यान ये रखना है, इस तरह से मिक्स करना है अच्छे से। आ, आप खुद ही देखेंगे ऑयल हमने एक लीटर बताया, ठीक है, एक लीटर तो पूरा लग जाता है अगर इसी मात्रा से बनाते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो कुछ नहीं करना, बस इस तरह से मिक्स करना है कि मसाला जो हमारा पिसा हुआ है वो अच्छे से कैरी पर कोट हो जाए। तो देख सकते हैं ये आप अलग मिक्स करते करते अलग तसलों में कर लेंगे, इनको दो भागों में बांट लेंगे, जिससे कि अच्छे आप क्या है इसको धूप में रख देंगी। इसी तरह से पूरा दिन धूप में रख देंगे इसी तरह से, जिससे कि अच्छे से जो भी है वो सूख जाए। उसके बाद आगे प्रोसेस क्या होगा ये देख लीजिए। ये देखिए धूप में रखते रखे सूख गया है सारा अचार। तो अब क्या है इनको एक फूड कंटेनर में भर कर रख देंगी इस तरह से, और फिर इन्हें दो से तीन दिन धूप में रखा रहने देंगे, जिससे कि अचार अच्छे से बन जाएगा। ये थोड़ा सा दो तीन दिन के बाद ही खाने वाला होगा, बहुत टेस्टी लगता है और ये अचार कभी ख़राब नहीं होगा। बस ध्यान ये रखना है कि आपके गीले हाथों को यूज़ नहीं करना है अचार निकालते समय। आगे जो नेक्स्ट डे अचार आएगा वो इंस्टेंट अचार होगा, जो कि आप तुरंत बनाकर तुरंत खा सकते हैं अचार। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा। कमेंट करना ना भूलिएगा, ज़रूर कमेंट करिएगा और ये अचार आपका लंबे समय तक चलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर वीडियो पसंद है तो please like, subscribe and share.